इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनिट से लिग गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डौक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी। जो हमें बताते हैं कि हमें दर्द है। यह संधिशोत और पुराने osteoarthritis जैसी स्थितियों में दर्द को दूर करने में मदद कर सकता है। दर्द निवारक दवाओं के साथ इस दवा में seratio peptidase नामक एक सक्रिय घटक भी होता है जो एक एंजाइम है जो समगर उपचार प्रक्रिया को बढ़ावा देता है और वसूली को गती देता है। इसे सबसे अधिक लाब प्राप्ट करने के लिए निर्धारित किया गया ह आवश्यक्ता से अधिक या अधिक समय न ले क्यूंकि या खतरनाक हो सकता है। सामान्य तोर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए। यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बहतर अधिक सक्रिय जीवन की गुनवत्ता प्राप्त करने में मदद करेगा। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुचले या तोडे नहीं। सेरिलिड प्लस टैबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता तीन दवाओं का सयोजन होता है। एसिकलोफिनाक, पेरासितामॉल और सेरिटियो पेप्टाइडेज। एसिकलोफिनाक एक गैर स्टेरायल विरोधी भरकाव दवा यानि की एनिस आईडी है और पेरासितामॉल एक जवनाशक यानि की बुखार कम करने वाला है। वे मस्ति अज़न की जगह पर असामान्य प्रोटीन को तोड़ कर काम करता है और उपचार को बढ़ावा देता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।